हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको सिखाने वाले हैं एम आधार एप्लीकेशन है क्या चीज, एम आधार एप्लीकेशन से आपको बेनिफिट क्या होता है, एम आधार एप्लीकेशन की, किस तरीके से काम करता है, क्या है, किस तरीके से सारा चीज आपको जानकारी। वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप भी एक एम आधार यूज करना चाहते हैं, मान के चलिए आपके पास एक आधार कार्ड है, आधार कार्ड में कोई भी प्रॉब्लम होता है, कोई भी अपडेट करना रहता है, कोई भी जैसे आपका दिक्कत होता है, नेम वगैरह सुधार करना चाहते हैं, अपडेट वगैरह करना चाहते हैं, तो आप एम आधार से बड़े ही आसानी से आप लोग अपडेट वगैरह एकदम आसानी से कर सकते हैं। तो ये दोस्तों आपका एम आधार का पूरा फैसिलिटी होता है, तो आप किस तरीके से कर सकते हैं, इसका क्या प्रोसेस है, सारा क्लियरली जानकारी देंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपना जो प्ले स्टोर होता है, प्ले स्टोर को आपको सबसे पहले ओपन कर लेना है। जैसे आप प्ले स्टोर को ओपन करते हैं, यहाँ पर दोस्तों आपको सर्च करना है एम आधार, ठीक है। इस तरीके से जैसे आप एम आधार को सर्च करते हैं, जो भी इसको मिल जाएंगे। ये आपका गवर्नमेंट का एप्लीकेशन है, जितना भी लोग का आधार कार्ड वगैरह है तो यहाँ पर अपना आधार कार्ड को एकदम इजीली डाउनलोड वगैरह आसानी से कर पाएंगे। अगर आप डाउनलोड करना चाहेंगे, इसका अपडेट करना चाहते हैं तो अपडेट भी आप इससे कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों इसका रेटिंग वगैरह आप चेक कर सकते हैं कि इसका रेटिंग क्या है, ये काम करता है भी कि नहीं, सारा चीज़ आपको देखिए। सबसे नीचे दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे आना है, देखिए थ्री पॉइंट सेवन का रेटिंग वगैरह है, मतलब हाल फिलहाल में ही एप्लीकेशन बनाया गया है, ज़्यादा दिन तक अभी हुआ भी नहीं। यहाँ पर दोस्तों इसका लाइसेंस वगैरह देख सकते हैं कि गवर्नमेंट द्वारा अप्रूव है, ठीक है, मतलब गवर्नमेंट का एप्लीकेशन है। उसका राइट साइड आप लोग देख सकते हैं कि पांच करोड़ प्लस डाउनलोडेड है, मतलब इससे आप पांच करोड़ प्लस लोग यहाँ से यूज करते हैं और पांच करोड़ प्लस इस डाउनलोड वगैरह करके रखे हैं। और इससे आपका बेनिफिट क्या होता है, देखिए सबसे पहले आपको इसको ओपन कर लेना है। जैसे आप इसको ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद देखिए इस तरीके से आपको डैशबोर्ड ओपन हो जाएंगे। एक तो आप लोग डैशबोर्ड सर्विस लिखा हुआ, जिसमें कहा जाता है कि this section cover and array of Aadhaar service at your finger tips to help you download an Aadhaar, order an Aadhaar, reprint, update address, verify and Aadhaar and generate online offline E K Y C, V I D और स्कैन और क्यू आर कोड, ठीक है। इतना सारा आप अपने आधार कार्ड का जो काम होता है वो सारा चीज आप लोग किसी से कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा स्क्रॉल इस तरीके से राइट साइड स्क्रॉल करना है, ठीक है। देख सकते हैं कि इतना जो भी इसमें पर्सनलाइज है ये सब आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको एक गेट स्टार्टेड बटन मिल जाएंगे। जैसे आप गेट स्टार्टेड बटन पर टैप करते हैं, देखिए यहाँ पर रेसिडेंट कॉन्सेंट लिखा होगा, ठीक है। यहाँ पर आपको परमिशन देना होता है कि आप क्या कर रहे हैं, किस तरह आप अगर अपना आधार कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं, आप अपना आधार कार्ड को रिप्रिंट करना चाहते हैं, तो सारा चीज इसी से आप लोग कर सकते हैं, जिसमें आप लोग का इतना सारा सर्विस दिया हुआ है। देख सकते हैं कि एक से आठ तक जो भी सर्विस है यहाँ पर अवेलेबल है। उसका नीचे दोस्तों आपको टैप करना, देखिए आई कंसेंट लेटर होगा, इसमें आपको क्लिक करना रहता है। जैसे आप क्लिक करते हैं देखिए जो भी एम एप्लीकेशन का डैशबोर्ड है इस तरीके से आपको ओपन हो जाएंगे, जिसको आपको जो अपना लैंग्वेज होता है इसको सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों नीचे आपको कंटिन्यू बटन मिल जाएंगे। कंटिन्यू बटन पे टैप करने के बाद देखिए यहाँ पर जो अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होता है, जो आधार कार्ड से आपका रजिस्टर्ड है, वो मोबाइल नंबर को आपको यहाँ से फिल करना करने के बाद दोस्तों नीचे आपको देख सकते हैं कि अपना जो नेक्स्ट बटन है, नेक्स्ट बटन पे जैसे आप क्लिक कर देते हैं, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करते हैं। वेट करने के बाद दोस्तों आपका देख सकते हैं कि एक ओटीपी आ जाएंगे, ठीक है। अपना जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होता है आधार की तरफ से, उसमें एक ओटीपी आ जाएंगे। जैसे आप ओटीपी को इस तरीके से फिल कर देते हैं, करने के बाद दोस्तों आपको सबमिट बटन मिल जाएंगे। नीचे सबमिट बटन पे जैसे आप क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करते हैं। बहुत ज्यादा दोस्तों इसमें सर्वर का इश्यू होता है, तो कभी भी आप लोग साइन अप वगैरह अगर नहीं होता है तो थोड़ा बाद में आप कर लीजिएगा, आपका लॉगिन प्रोसेस हो जाएंगे। होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सबसे ऊपर में लिखा हुआ कि unique identification authorities of India M Aadhaar, जिसमें लिखा होता है कि रजिस्टर्ड माई आधार। उसका नीचे देख सकते हैं कि ऑल सर्विस भी लिखा हुआ है कि आप कौन कौन सर्विस को अपना जो आधार कार्ड का जो एम एम आधार का जो एप्लीकेशन का जो सर्विस है, आप किन किन एप्लीकेशन का यू मतलब किन किन सर्विस का यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों अपना जो आधार कार्ड होता है उसको सबसे पहले आप डाउनलोड वगैरह कर सकते हैं। अगर मान के चलिए आपका खो जाता है आधार कार्ड, गुम हो जाता है, तो उस बाय चांस अगर आपका गुम हो जाता है तो आप जो अपना नाम होता है, डेट ऑफ बर्थ होता है, उससे भी आप लोग अपना आधार कार्ड है पता लगा सकते हैं। तो उसके लिए आपको देखिए retrieve E I D slash E I U I D लिखा हुआ, इसमें आपको क्लिक करके जो आप अपना खोया हुआ आधार कार्ड को भी वापस कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आप मान के चलिए अपना जो आधार कार्ड है खो गया है, पता नहीं चल रहा है, आप उसको रिप्रिंट करके घर तक लाना चाहते हैं अपना आधार कार्ड ओरिजिनल के रूप में, तो यहाँ पर आधार पीवीसी कार्ड लिखा होगा, इससे आप अपना जो आधार कार्ड है उससे आप आसानी से घर बैठे ही आप लोग मंगवा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर चेक आधार वैलिडिटी लिखा होगा, वेरीफाई ईमेल मोबाइल आईडी लिखा होगा, उसके बाद जनरेट वर्चुअल आईडी लिखा होगा। अगर किसी को नहीं पता है गाइस कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि जनरेट वर्चुअल आईडी कहाँ से पता करें, तो आप एम आधार से आसानी से आप लोग कर सकते हैं कि जनरेट वर्चुअल आईडी होता है, इससे आप आसानी से पता लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्यूआर स्कैन भी दिया हुआ है, उसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर वेरीफाई ईमेल मोबाइल नंबर भी सारा कुछ दिया हुआ है। अगर इससे मान के चलिए आप अपडेट वगैरह करना चाहते हैं या तो एड्रेस वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो आप किस तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको रजिस्टर्ड माई सर्विस पे आपको टैप करना है। देखिए यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर क्रिएट चार डिजिट का आपको एक पासवर्ड को सेट करना रहता है। तो चलिए मान के चलिए हम चार डिजिट का एक पासवर्ड को रैंडमली सेट कर लेते हैं। इस तरीके से आपको भी सेट करना है। करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि क्रिएट ए प्रोफाइल आपको टैप करना है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं जो अपना आधार कार्ड का नंबर होता है तभी जो अपना आधार सर्विस होता है सारा चीज अवेलेबल हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं कि अपना जो आधार कार्ड का नंबर होता है इस तरीके से आपको फिल करना है। करने के बाद दोस्तों रिक्वेस्ट ओटीपी मिल जाएंगे। जैसे आप रिक्वेस्ट ओटीपी पे टैप करते हैं, टैप करने के बाद देखिए यहाँ पर आधार का जो नंबर होता है ऊपर में, उसका नीचे आपको एक रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ओटीपी आ जाएंगे, जिसमें आप लोग को इस तरीके से आपको वेरीफाई कर लेना है। वेरीफाई करने के बाद दोस्तों नीचे आपको वेरीफाई भी ऑप्शन भी आ जाएंगे, जिसको वेरीफाई करके आपको आगे बढ़ना है। जैसे आप वेरीफाई कर देते हैं, वेरीफाई करने के बाद दोस्तों आपका जो मतलब आधार कार्ड है यहाँ पर शो हो जाएंगे, ठीक है। इसमें आप क्या क्या कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर अपना जो आधार कार्ड का एड्रेस वगैरह है उसको आप सुधार कर सकते हैं, अपना जो नेम वगैरह है उसको आप चेंज करना चाहते हैं, सुधार करना चाहते हैं, तो सारा चीज़ यहाँ से आप लोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं कि बुक एंड अपॉइंटमेंट लिखा हुआ है, इससे अपना जो आधार कार्ड का एड्रेस एड्रेस क्या मोबाइल नंबर वगैरह, एड्रेस सारा चीज़ यहाँ पर फोटो वगैरह आप आसानी से चेंज कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग मान के चलिए यहाँ पर my request लिखा होगा, इसमें टैप करने के बाद देखिए यहाँ पर और भी आप लोग रिक्वेस्ट सर्विस ले सकते हैं। तो अगर मान के चलिए यहाँ पर अपना जो आधार कार्ड अपडेट करना चाहते हैं, आधार कार्ड आप अपना घर बैठे ही अपडेट करना चाहते हैं, तो आधार अपडेट में लिखा होगा अपडेट your address लिखा होगा, इसमें आपको टैप कर देना है। देखिए यहाँ पर जो भी अपना आधार कार्ड का नंबर होता है ऊपर में आपका शो हो जाएंगे, उसका नीचे देख सकते हैं कि जो भी अपना कैप्चा कोड होता है इस तरीके से फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अपना रिक्वेस्ट ओटीपी डाल के ओटीपी सबमिट करने के बाद दोस्तों अपना पूरा सर्विस ओपन हो जाएंगे कि अपना जो वो वीडियो दोस्तों आपको पूरा क्लियर बता देंगे वो अगले वीडियो में, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा लंबा हो जाएगा। सारा सर्विस को यूज कर पाएंगे। इससे अगर एक फायदा ले सकते हैं गाइस, अगर मान के चलिए आपका आधार कार्ड खो जाता है, मान के चलिए आप मैन्युअली डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैन्युअली यहाँ पर आप डाउनलोड डाउनलोड आधार में टैप करके देखिए यहाँ पर रेगुलर आधार एक दिया होता है, एक मार्क्स आधार दिया होता है, दोनों का दोस्तों अलग अलग मीनिंग होता है। अगर आप एक रेगुलर आधार यूज करना चाहते हैं, मान के चलिए मार्क्स आधार यूज करना चाहते हैं, तो रेगुलर आधार का मीनिंग होता है दोस्तों सारा चीज, मतलब आपका जैसे आधार कार्ड होता है तो आधार कार्ड का बारह डिजिट का जो यूनिक नंबर होता है वो सारा चीज आपको दिखेगा। अगर मार्क्स आधार यूज करना चाहते हैं तो आठ डिजिट आपका जो बारह डिजिट का होता है संख्या वो आपका चार डिजिट दिखेगा, लास्ट का आठ डिजिट आपका हाइड रहेगा। ये होता है मार्क्स आधार। तो दोनों मीनिंग हम बता दिए हैं, जाके जो भी आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं आप इजीली मान के चलिए हम रेगुलर आधार यूज करना चाहते हैं, रेगुलर आधार में टैप करते हैं, देखिए यहाँ पर तीन ऑप्शन नजर आएंगे। एक तो आप लोग आधार नंबर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वर्चुअल आईडी से भी डाउनलोड कर सकते हैं, या तो एनरोलमेंट आईडी नंबर वगैरह है तो उससे भी आप लोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले ज़्यादा आसान होता है दोस्तों आधार कार्ड का नंबर। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर आधार नंबर को फिल कर देते हैं। नंबर को फिल करने के बाद दोस्तों नीचे आपको देख सकते हैं कि एक कैप्चा कोड नजर आ रहे होंगे। कैप्चा कोड को इस तरीके से फिल करना है, रिक्वेस्ट ओटीपी मिल जाएंगे, रिक्वेस्ट ओटीपी पे टैप करना है। देखिए यहाँ पर आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उससे आपका ओटीपी आ जाएंगे। देखिए जब तक आपका ओटीपी नहीं आएंगे तब तक आपका कोई भी काम आपका नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से आपका ओटीपी आना ही चाहिए, तभी जो आपका सारा काम आप इजीली कर पाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ओटीपी को फिल करने के बाद दोस्तों नीचे आपको वेरीफाई बटन मिल जाएंगे। वेरीफाई बटन पे जैसे आप क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करते हैं। वेट करने के बाद देखिए अपना जो आधार कार्ड है यहाँ पर सारा अवेलेबल हो जाएंगे। देखिए इंपॉर्टेंट नोट भी दिया हुआ है यहाँ पर दोस्तों, आपका जो आधार कार्ड है वो डाउनलोड हो गया है। तो आप इसको ओपन करना चाहते हैं तो किस तरीके से इसका कंडीशन है, अगर आप इसको ओपन करना चाहते हैं तो देखिए देख सकते, देखिए चलिए आपको दिखा देते हैं ताकि आप भी कंफ्यूजन ना हो। जैसे हम ओपन करते हैं, ओपन करते हैं, देखिए this file is protected, ठीक है। इस तरीके से आपका भी ऑप्शन आ जाएंगे। तो इसका आप क्रैक करना चाहते हैं, इसका आप क्या है पासवर्ड पता लगाना चाहते हैं, तो इसको आपको सबसे पहले बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आपको एग्जाम्पल दिया हुआ है कि नेम क्या लिखा है, लता कुमारी, उसका डेट ऑफ बर्थ है 1988, उसका नीचे देख सकते हैं कि पासवर्ड लिखा है, एक एग्जाम्पल के तौर पर, सॉरी गाइज, एग्जाम्पल के लता वन नाइन एट एट मान के चलिए, ठीक है। अगर आपका नाम आकाश है, ए के ए एस, ठीक है, तो चार डिजिट आपको पहले आपको दबाना है, चार वर्ड, आपका नाम का चार वर्ड। उसके बाद दोस्तों आपको साल को फिल करना है, जो आप चाहे तो दो हज़ार हो, नाइनटीन नाइनटी नाइन हो। यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ कि नाइनटीन एटी एट है, तो यहाँ पर जो चार आपको अक्षर है पहले का देख सकते हैं कि लता कुमारी है, तो लता जो पहले है चार अक्षर, इसको आपको सबसे पहले फिल करना है। उसके बाद जो दोस्तों आपका साल है वो साल को आप फिल कर सकते हैं। चलिए आपको सबसे पहले क्लिक क्रैक करके ही दिखाते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। जैसे हम इसको ओपन बटन पर टैप करते हैं, देखिए मेरा नाम राकेश है, इस तरीके से हम आर ए के इस तरीके से टैप करना है। उसके बाद दोस्तों मेरा जो साल होता है उसको हम टैप कर देते हैं, देखिए दो एक दो तीन, इस तरीके से टैप करने के बाद दोस्तों हम ओपन बटन पर टैप करते हैं, देखिए वो ओपन हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप मैन्युअली जो अपना आधार कार्ड होता है उसको आप आसानी से डाउनलोड इस तरीके से कर सकते हैं और ये कहीं पर भी यूज वगैरह आप लोग कर सकते हैं। अगर आप करना चाहेंगे तो आप इजीली कर पाएंगे। तो ये होता है दोस्तों आपका ऑनलाइन प्रोसेस, जिसको आप घर बैठे ही सिर्फ अगर आ, कोई भी दिक्कत होता है, कोई भी परेशानियां होता है आधार कार्ड से रिलेटिव, तो आप एम आधार से जानकारी ले सकते हैं। एम आधार, एम आधार से आपका बेनिफिट बहुत ज़्यादा होता है। तो एम आधार अगर आप यूज करना चाहते हैं, एम आधार से आप अपना आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, अपडेट वगैरह कर सकते हैं, कोई सुधार करना चाहते हैं तो वो भी सुधार भी आप लोग कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो कैसे लगे दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आए, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक करना बोलिए। अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी एक नई टॉपिक के साथ, नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक।